Hello Friends, तो आज हम बताने वाले हैं कि अगर आपके Instagram Account disabled हो गया है या आपका कोई पुराना अकाउंट है और उसको आप लॉगिन करने जाते हैं तो वहां पे आपको कुछ इस तरह से आपको ऑप्शन दिखाई देता होगा। यहाँ पे आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ वैसा ऑप्शन आता नहीं है कि जिससे आप अकाउंट को लॉगिन कर सके। तो ये ऑप्शन है जो क्यों आ रहा है और डिसेबल अकाउंट को आप लॉगिन क्यों नहीं कर पा रहे हैं, सारा कुछ आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर आपका Instagram Account disabled हो गया है या कुछ इस तरह से आपको अकाउंट लॉगिन करने पर ऑप्शन आ रहा है तो उसको आप कैसे सॉल्व करना है। काफी सिंपल सा प्रोसेस से आप डिसेबल अकाउंट या इस तरह का कोई ऑप्शन आ रहा है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम डिसेबल अकाउंट को रिकवर करेंगे और उसी के साथ आपको पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं ताकि आप उसी तरह से प्रोसेस करके आप भी अपने डिसेबल अकाउंट या आप पुराना से पुराना अकाउंट जिसको आप लॉगिन करने जाते हैं तो वहां पे कुछ problem देखने को मिलता है उसको है जो आप आसानी से सॉल्व कर सकते। तो छोटी सी वीडियो होगी, वीडियो के अंत तक बने रहें और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको इंस्टाग्राम से रिलेटेड और भी वीडियो आप तक तुरंत पहुंचे। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और पूरा प्रोसेस है जो बताते हैं।
तो आपका Instagram Account disabled या आपको लॉगिन करने पर ट्राई अगेन का जो ऑप्शन आता है उसको आपको सॉल्व करने के लिए आपको इंस्टाग्राम में नहीं जाना है। आपको क्या करना है कि वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दिया हुआ रहेगा, फर्स्ट और सेकेंड। आपको है जो वहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहाँ पे जाने के बाद आपको फर्स्ट वाला लिंक पे क्लिक करना है और जैसा फर्स्ट वाला लिंक पे क्लिक करेंगे आप है जो डायरेक्ट आप अपने फोन के है जो ब्राउजर में आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से है जो आपको ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। आपको सबसे पहले फर्स्ट वाला ही लिंक पे क्लिक करना है और क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह का है जो ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जिस भी अकाउंट आपको ओपन नहीं हो रहा है, ओपन करने पर ट्राई अगेन इस तरह से ऑप्शन आता है, या आपको अकाउंट डिसेबल हो गया है या किसी कारण बस लॉगिन नहीं हो रहा है, उसको यहाँ पे आपको नाम को फिल करना है। जो आपने इंस्टाग्राम में सही सही नाम दिए होंगे उसी नाम को यहाँ पे टाइप करना है। तो यहाँ पे हम उस नेम को टाइप कर देते हैं। इस तरह से आपको नाम को टाइप कर देना है और नाम को टाइप कर देने के बाद यहाँ पे दूसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा योर ईमेल। तो आपने उस अकाउंट में जो भी ईमेल दिए होंगे उस ईमेल को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। अगर आप नहीं दिए हैं तो इसको छोड़ भी सकते हैं, अगर आप दिए होंगे तो यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे हमने जो ईमेल दिए हैं वो है जो यहाँ पे हमने फिल कर दिए है और फिल कर देने के बाद यहाँ पे आपको तीसरा ऑप्शन मिलेगा योर इंस्टाग्राम यूजर नेम। तो यहाँ पे जो भी आपका यूजर नेम है उसको सही सही यहाँ पे आपको टाइप करना है। अगर आपका अकाउंट का कॉपी लिंक रहेगा तो यहाँ पे आप कॉपी लिंक भी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है जो आपका अकाउंट का कॉपी लिंक यहाँ पे नहीं होगा। तो सिंपल सा आपको यूजर नेम को टाइप कर देना है जो भी इंस्टाग्राम आपको डिसेबल हुआ है। तो यहाँ पे हम उस यूजर नेम को सही सही टाइप कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने यूजर नेम को टाइप कर दिए। इसी तरह से आप अपने यूजर नेम को यहाँ पे टाइप कर लेना है और टाइप कर लेने के बाद यहाँ पे आपको तीसरे ऑप्शन में आना है और तीसरे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा योर मोबाइल नंबर। तो जो भी आप उस अकाउंट में मोबाइल नंबर दिए थे ओपन करते वक्त या आपने अटैच किए होंगे उस फोन नंबर को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। तो यहाँ पे हम उस फोन नंबर को टाइप कर देते हैं। आपको पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको सही सही रहना चाहिए। जो भी आपका नाम रहेगा, ईमेल रहेगा या यूजर नेम रहेगा या फोन नंबर, उसको सही सही यहाँ पे आपको टाइप करना है। टाइप कर देने के बाद यहाँ पे नीचे इस तरह से ऑप्शन मिलेगा, मतलब यहाँ पे आप अपने डिसीजन दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी हम टाइप करेंगे अभी उसी लेटर को आप अपने फोन में टाइप करना है। जो अभी हम टाइप करेंगे वो है जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से आप स्क्रीनशॉट करके यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं या आप देखकर भी टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो यहाँ पे टाइप कर दिए हैं, सेम आपको इसी तरह से टाइप करना है। यहाँ पे आपको एक भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए। और जो हमने अंत में यहाँ पे एट द रेट और एक्स वाई जेड यहाँ पे लिखे हैं उसके जगह पे आप अपने यूजर नेम को टाइप करना है। जो अभी हम अपना यूजर नेम टाइप कर देते हैं, यहाँ पे जो अभी हम टाइप कर रहे हैं वो टाइप नहीं करना है। यहाँ पे सिंपल सा जो आपका यूजर नेम रहेगा वही टाइप करना है, नहीं तो आपका डिसेबल अकाउंट लॉगिन नहीं होगा। ऊपर वाला ऑप्शन को आपको सेम टाइप करना है और सेम टाइप कर देने के बाद नीचे आपका जो यूजर नेम रहेगा, मतलब जो आपका Instagram Account disabled रहेगा या ट्राई अगेन आता है लॉगिन करने पे, उस यूजर नेम को यहाँ पे फिल करना है। और फिल कर देने के बाद नीचे आपको सेंड का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल सा आपको इस सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक सबमिट का ऑप्शन आएगा, सिंपल सा आपको इस सबमिट वाला ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है। और जैसा आप क्लिक करेंगे आपका जो ये फॉर्म है वो है जो इंस्टाग्राम टीम के पास चला गया है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि जो आपको दूसरे नंबर में हमने लिंक दिए होंगे डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पे जाकर फिर से क्लिक करना है। और जैसा आप क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा यस नो का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे क्या करना है कि नो वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका अकाउंट है जो बिजनेस था या पर्सनल था, तो यहाँ पे अगर आप यस पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे ये सिलेक्ट हो जाएगा कि आपका अकाउंट है जो बिजनेस था। तो यहाँ पे आपको यस वाला ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है, सिंपल सा आपको नो वाला ऑप्शन को इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। और जैसा आप सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे फिर से एक छोटा सा फॉर्म है जो यहाँ पे आ जाएगा, मतलब नेम और कुछ यहाँ पे ऑप्शन आएगा, सिंपल सा इसको फिल कर देना है। तो यहाँ पे फिर से फुल नेम पूछ रहा है, तो जो भी आप अपना नाम है उसको यहाँ पे टाइप कर देना है। और टाइप कर देने के बाद दूसरे नंबर में सिंपल सा उसी यूजर नेम को टाइप करना है जिस भी अकाउंट आपको डिसेबल हुआ है या ट्राई अगेन आया है। तो यहाँ पे हम यूजर नेम को सही सही टाइप कर देते हैं। और टाइप कर देने के बाद अगले ऑप्शन आपको ईमेल का आएगा, तो सिंपल सा यहाँ पे आपको ईमेल को दे देना है जो आपने इस अकाउंट में ईमेल दिए होंगे। और ये सब दे देने के बाद नीचे एक ऑप्शन आएगा इंटर एक कंट्री नेम, मतलब कि जो आप कंट्री में रहते हैं जिस भी देश में उसका है जो यहाँ पे आपको नाम टाइप कर देना है। तो यहाँ पे हम इंडिया टाइप कर देते हैं। इसी तरह से आपको इंडिया को टाइप कर देना है। और टाइप कर देने के बाद नीचे आपको सेंड का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल से आपको इस सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे आपका जो ये problem है जो वो इंस्टाग्राम टीम के पास चला जाएगा। तो होगा क्या कि जो भी आप ईमेल नंबर या फोन नंबर जो अभी आप फिल किए हैं फॉर्म में, उस पर आपको मैसेज आएगा 24 आवर्स के अंदर ही। और उस मैसेज में आपको एक लिंक रहेगा, जैसे आप उस लिंक पे टैप करेंगे वहां से आपका Instagram Account recover हो जाएगा आसानी से। अगर ये सब प्रोसेस कर लेने के बाद बाय चांस आपके इंस्टाग्राम रिकवर नहीं होता है तो मेरा इंस्टाग्राम का स्क्रीनशॉट आपको डिस्प्ले पर दिखाई देता होगा। सिंपल सा इस अकाउंट में जो भी अकाउंट आपका डिसेबल हुआ है उसका यूजर नेम आपको मैसेज करके आपको बता देना है कि आपका डिसेबल हुआ है या आप लॉगिन करते हैं तो ट्राई अगेन का ऑप्शन आता है। तो सेम आपको इसी तरह से प्रोसेस करना है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे न इंस्टाग्राम या सोशल मीडिया से रिलेटेड टिप्स या इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल PRP TECH को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।